Hello friends, welcome to gs analysis centre. तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 27 नवंबर का करंट अफेयर। साथ ही इसका PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले पिछले क्लास का क्विक रिवीजन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन, अब्दुल्ला हमदोक किस देश के फिर से प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं? ये सूडान के फिर से प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। कुछ दिन पहले ही इन्हें पद से हटा दिया गया था। एंजेला मार्केल के स्थान पर जर्मनी के नए चांसलर कौन नियुक्त हुए हैं? एंजेला मार्केल चांसलर पद से रिटायर होने वाली हैं। इनके स्थान पर जर्मनी के नए चांसलर नियुक्त हुए हैं ओलाफ स्कोल्ज। हाल ही में लॉन्च पुस्तक Resolved Uniting Nations in a Divided World के लेखक कौन हैं? यूनाइटेड नेशन के पूर्व महासचिव बान की मून। 26 नवंबर 2021 से सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कनेक्ट 2021 कहाँ शुरू हुआ है? चेन्नई में शुरू हुआ है और इस सम्मेलन का उद्घाटन किए रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। 24 नवंबर से शुरू हुए पांचवें आपदा प्रबंधन पर विश्व कांग्रेस 2021 की मेजबानी कौन कर रहा है? आईआईटी दिल्ली। केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय शिक्षुता प्रशिक्षण योजना को कब तक के लिए बढ़ा दिया है? 31 मार्च 2026 तक के लिए। जम्मू कश्मीर में 18 से 35 वर्ष तक के लड़कियों को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने किस योजना को लॉन्च किया है? तेजस्विनी योजना। जम्मू कश्मीर बैंक की ये योजना है। इस योजना के तहत जम्मू कश्मीर में 18 से 35 साल के लड़कियों को अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए 5 लाख रुपए तक का ऋण दिया जाएगा। 25 नवंबर 2021 को स्कॉर्पियन श्रेणी के किस पनडुब्बी को मुंबई डॉक यार्ड में कमीशन किया गया? आईएनएस वेला को। ध्यान रखिए, भारत में कुल स्कॉर्पियन श्रेणी की 6 पनडुब्बियों का निर्माण किया जा रहा है मुंबई स्थित मझगांव डॉक यार्ड लिमिटेड द्वारा। प्रोजेक्ट 75 के तहत इन पनडुब्बियों का निर्माण किया जा रहा है। इसमें से आईएनएस वेला जो है चौथी पनडुब्बी है। हाल ही में महिलाओं के खिलाफ हिंसा के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? हर साल ये दिवस 25 नवंबर को मनाया जाता है और 2021 का थीम है orange the world, end violence against women now. Definitely leading the way, जिसने हाल ही में ABU UNESCO peace media award 2021 जीता, किस मीडिया कंपनी का कार्यक्रम है? दूरदर्शन का कार्यक्रम है। नाइटहुड ऑफ पार्ट गुल्फा से सम्मानित होने वाले प्रथम भारतीय कौन बने हैं? डॉक्टर एस के सोहन रॉय। केरल के रहने वाले हैं। वैसे ये यूनाइटेड अरब अमीरात में व्यवसायी हैं। 25 से 26 नवंबर को 25 से 26 नवंबर को आयोजित 13वें एशिया यूरोप शिखर सम्मेलन 2021 में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने।
तो अब चलिए आज 27 नवंबर का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में किस अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी स्टार्टअप ने धवन वन नामक भारत के पहले निजी क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन का सफल परीक्षण किया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारत का पहला निजी क्रायोजेनिक रॉकेट इंजन का क्या नाम है? इसका नाम है धवन वन, जो कि सतीश धवन के नाम पर रखा गया है। सतीश धवन भारत के बहुत ही मशहूर अंतरिक्ष वैज्ञानिक थे। इसका निर्माण किया है स्काई रूट एरोस्पेस ने। ऑप्शन बी राइट आंसर, ठीक है। और इस इंजन को थ्री डी प्रिंटिंग तकनीक का उपयोग करके विकसित किया गया है। इस इंजन का नाम है Dhawan one. Sky route aerospace जो है ये भारत की निजी अंतरिक्ष एजेंसी है। इसका गठन तीन साल पहले ही किया गया था, 12 जून 2018 को। संस्थापक हैं इसके पवन कुमार चंदाना और नागा भारत दाका। स्काई रूट एरोस्पेस का मुख्यालय हैदराबाद में है। वर्तमान में इसके CEO और सीटीओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और chief technology officer Pawan Kumar Chandana है। 25 नवंबर को तीन दिवसीय इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम 2021 का उद्घाटन किसने किया? इस फोरम का उद्घाटन किए केंद्रीय मंत्री Ashwini Vaishnaw. Option A right answer. 25 से लेकर 27 नवंबर तक इस फोरम का आयोजन किया जा रहा है वर्चुअली यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से। और इस फोरम का विषय रखा गया है इंटरनेट की शक्ति के माध्यम से भारत को सशक्त बनाना यानी empowering India through power of internet. और इस फोरम का आयोजन कर रहा है केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, किसके सहयोग से? राष्ट्रीय इंटरनेट एक्सचेंज के सहयोग से। अश्विनी वैष्णव के पास वर्तमान समय में तीन मंत्रालय हैं, संचार मंत्रालय, रेल मंत्रालय और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश के पूर्व राष्ट्रपति चुन डू हुआन का 90 साल की उम्र में निधन हो गया? चुन डू हुआन यह दक्षिण कोरिया के पूर्व राष्ट्रपति थे। हाल ही में इनका निधन हो गया है। यह दक्षिण कोरिया के पांचवें राष्ट्रपति थे। 1980 से लेकर 1988 तक यह राष्ट्रपति रहे थे दक्षिण कोरिया के। तो हाल ही में इनका निधन हो गया है। दक्षिण कोरिया की बात करें तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना था हाल ही में, ध्यान रखिएगा। दक्षिण कोरिया ने नूरी नामक अपना पहला स्वदेशी अंतरिक्ष रॉकेट लॉन्च किया है। दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल। यहाँ के राष्ट्रपति हैं वर्तमान में मून जे इन, प्रधानमंत्री हैं किम बू क्यूम। यहाँ की संसद का नाम है नेशनल असेंबली, जिसे वहाँ की भाषा में दाहन मिंगुक गुखोए कहा जाता है। यहाँ की करेंसी का नाम है South Korean won. North Korea में भी करेंसी का नाम वोन है।
नेक्स्ट, हाल ही में राष्ट्रीय कानून दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में ये दिवस मनाया गया 26 नवंबर को। हर साल 26 नवंबर को ही राष्ट्रीय कानून दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय कानून दिवस को संविधान दिवस भी कहा जाता है। 26 नवंबर को ही ये दिवस क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा द्वारा पहली बार भारतीय संविधान को अपनाया गया। इसी उपलक्ष्य में 26 नवंबर को ये दिवस मनाया जाता है। अब ये बताइए, भारतीय संविधान लागू कब हुआ? 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, यानी 26 जनवरी 1950 को भारत गणतंत्र हो गया। इसलिए 26 जनवरी को हर साल भारत में गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 26 नवंबर को एक और दिवस मनाया जाता है भारत में, नेशनल मिल्क डे मनाया जाता है, राष्ट्रीय दुग्ध दिवस। भारत में श्वेत क्रांति के जनक कहे जाते हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन। उन्हीं का जन्मदिन मनाया जाता है 26 नवंबर को और उन्हीं के जन्म दिवस के अवसर पर भारत में हर साल 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन, टाइम मैगजीन इंडिया द्वारा हाल ही में किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया? ये पुरस्कार दिया गया डी सी सिंघानिया को। Option A right answer. D C Singhania Bharat के बहुत ही मशहूर वकील और शिक्षाविद हैं और सिंघानिया यूनिवर्सिटी के संस्थापक हैं। इन्हें हाल ही में टाइम मैगजीन इंडिया द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया है। हाल ही में Time magazine India excellence iconic award 2021 का आयोजन दिल्ली में किया गया था। इसी अवार्ड समारोह में इन्हें यह पुरस्कार दिया गया। अब यहाँ पे बात चल गया है टाइम का, तो दो तीन बातें ध्यान में रखिएगा। 2020 में Time person of the year का खिताब किसे दिया गया था? जो बाइडन और कमला हैरिस को। जो बाइडन अमेरिका के राष्ट्रपति हैं, कमला हैरिस वहाँ की उपराष्ट्रपति हैं। 2020 में Time business person of the year का खिताब दिया गया जूम एप्लीकेशन के CEO एरिक इवान को। वहीं 2020 में Time kid of the year का पुरस्कार दिया गया गीतांजलि राव को, जो कि भारतीय मूल की अमेरिकी छात्रा हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बनेगा आपके लिए, क्योंकि पहली बार टाइम मैगजीन ने किड ऑफ द ईयर का खिताब किसी भी व्यक्ति को दिया 2020 के लिए। टाइम मैगजीन की स्थापना 1923 में की गई थी। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। एडिटर इन चीफ हैं एडवर्ड फाल सेंथल। नेक्स्ट, एशियाई विकास बैंक ने हाल ही में भारत को कोविड नाइन्टीन टीकों की खरीद के लिए कितने बिलियन डॉलर ऋण की मंजूरी दी है? तो हाल ही में एशियन डेवलपमेंट बैंक ने भारत को कोविड नाइन्टीन टीके की खरीद के लिए डेढ़ बिलियन डॉलर यानी डेढ़ अरब डॉलर ऋण देने की मंजूरी दे दी है। ये अमाउंट होता है लगभग 11,185 करोड़ रुपए के बराबर। इसके अलावा एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक, जिसका मुख्यालय बीजिंग में है, वो भी 500 मिलियन डॉलर भारत को प्रदान करेगा कोविड नाइन्टीन टीके की खरीद के लिए।
एशियाई विकास बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 19 दिसंबर 1966 को। मुख्यालय फिलीपींस की राजधानी मलीना, मनीला में है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं मासा तुसुगु आसाकावा। एशियाई विकास बैंक में सदस्य देशों की संख्या अड़सठ है। वह भारतीय जिन्हें हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय आपराधिक पुलिस संगठन यानी इंटरपोल के कार्यकारी समिति में एशियाई प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है। इनका नाम है Praveen Sinha. Option C right answer. इन्हें हाल ही में इंटरपोल के कार्यकारी समिति में एशियाई प्रतिनिधि के रूप में चुना गया है। प्रवीण सिन्हा जो हैं ये वर्तमान समय में सीबीआई के विशेष निदेशक हैं। वैसे सीबीआई के डायरेक्टर जनरल हैं, महानिदेशक हैं सुबोध कुमार जायसवाल। जो ऑप्शन ए नंबर पे हैं अरविंद कुमार, ये इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक हैं। और जो ऑप्शन डी नंबर पे हैं सामंत गोयल, भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के ये प्रमुख हैं। रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के ये सचिव हैं सामंत गोयल। इंटरपोल की बात करें, इसकी स्थापना की गई थी 1923 में। मुख्यालय फ्रांस के लियों में है। इसके अध्यक्ष हैं वर्तमान में अहमद नसीर अल रईसी, महासचिव हैं जुर्गेन स्टॉक। कॉलिंस डिक्शनरी ने किसे 2021 का वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के जैसा ही कॉलिंस डिक्शनरी है। इसने हाल ही में 2021 के वर्ड ऑफ द ईयर के रूप में घोषित किया है एनएफटी शब्द को। Option D right answer. NFT का यहाँ पे मतलब है नॉन फंजिबल टोकन्स। 2020 में कॉलिंस डिक्शनरी ने वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया था लॉकडाउन को, वहीं 2021 में वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है एनएफटी को। एक बात और ध्यान में रखिएगा, वहीं ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने साल 2021 के लिए वैक्स को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है। वैक्स लैटिन शब्द का वेक्का से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है गाय, और वर्तमान समय में वैक्स का इस्तेमाल वैक्सीन के लिए किया जा रहा है। चलिए अगला क्वेश्चन। कविता संग्रह कैलोइर दिनतो अमार होबो के लिए प्रसिद्ध किस असमिया कवि का हाल ही में उनहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया? इनका नाम है सनंत तांती, जो कि कैलोइर दिनतो अमार होबो कविता संग्रह के लिए काफ़ी प्रसिद्ध थे और इसी कविता संग्रह के लिए इन्हें 2016 में साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया था। तो हाल ही में सनंत तांती का उनहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के इतिहास में टेस्ट कप्तान बनने वाले पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? ये हैं Pat Cummins. Option B right answer. ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के ये सैंतालीसवें टेस्ट कप्तान बने हैं और ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के इतिहास में टेस्ट कप्तान बनने वाले ये पहले तेज गेंदबाज बन गए हैं। पैट कमिंस जो हैं ये फास्ट बॉलर हैं।
वर्तमान समय में ऑस्ट्रेलियाई क्रिकेट टीम के ओडीआई और टी ट्वेंटी कप्तान हैं एरॉन फिंच, और एरॉन फिंच की ही कप्तानी में हाल ही में ऑस्ट्रेलिया ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 का खिताब जीता। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2021 के फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने किस टीम को हराया? न्यूजीलैंड को हराया। ठीक है, अब यहाँ पे बात चल गया है ऑस्ट्रेलिया का, तो हाल ही फिलहाल में हेमंत धनजी जो कि भारतवंशी हैं, इन्हें नोट करिएगा। हेमंत धनजी ऑस्ट्रेलियाई सुप्रीम कोर्ट में जज बनने वाले ये प्रथम भारतवंशी बन गए हैं। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। यहाँ के वर्तमान में प्रधानमंत्री हैं स्कॉट मॉरिसन। करेंसी है Australian dollar. Next, Sheikh Sabah Al Khalid Al Hamad Al Sabah किस देश के नए प्राइम मिनिस्टर बनाए गए हैं? तो Sheikh Sabah Al Khalid Al Hamad Al Sabah ये कुवैत के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं। Option C right answer. Kuwait की बात करें तो कुवैत खाड़ी देश है, इसके राजधानी है कुवैत सिटी। यहाँ के अमीर हैं Nawaf Al Ahmad Al Jaber Al Sabah. Kuwait में कुवैत का जो हेड होता है वो अमीर ही होता है। ठीक है, कुवैत के क्राउन प्रिंस हैं Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah. यहाँ की करेंसी है दिनार। अगला क्वेश्चन, भारतीय कला पर आधारित नवीनतम पुस्तक Conversations India's leading art historian engages with 101 themes and more किसने लिखी है? तो भारतीय कला पर आधारित ये पुस्तक है कन्वर्सेशंस, इसके लेखक हैं Brijendra Nath Goswami. Option D right answer. Brijendra Nath Goswami जो हैं ये पद्मश्री और पद्म भूषण से सम्मानित भारत के मशहूर कला इतिहासकार हैं। इन्होंने इस पुस्तक की रचना की है, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, याद रखिए। हाल ही में लॉन्च पुस्तक contested lands India China and the boundary dispute के लेखक कौन हैं? तो ये भी पुस्तक हाल ही में लॉन्च हुई है, इसके लेखक हैं मरूफ राजा। मरूफ राजा जो कि भारतीय सेना के पूर्व अधिकारी और मशहूर लेखक हैं। अब 2021 में जो भी महत्वपूर्ण पुस्तकें लॉन्च हुई हैं उनका फटाफट रिवीजन कर लीजिए डेली की तरह। Resolved uniting nations in a divided world के लेखक हैं बान की मून। लाल सलाम के लेखक हैं स्मृति ईरानी। स्मृति ईरानी के पास केंद्रीय महिला और बाल विकास मंत्रालय है और इनका ये पहला ही उपन्यास है। इंडिया वर्सेस यूके के लेखक हैं Syed Akbaruddin. Cooking to save your life के लेखक हैं अभिजीत बनर्जी। 2019 में इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल प्राइज दिया गया था। टेन फ्लैश पॉइंट्स ट्वेंटी ईयर्स के लेखक हैं Manish Tiwari. Home in the world के लेखक हैं Amartya Sen. By many happy accident के लेखक हैं भारत के पूर्व उपराष्ट्रपति Hamid Ansari. It's a wonderful life के लेखक हैं Ruskin Bond. Languages of truth के लेखक हैं Salman Rushdie. Star gazing the players in my life के लेखक हैं Ravi Shastri. The Commonwealth of cricket के लेखक हैं मशहूर इतिहासकार Ramachandra Guha. The little book of encouragement के लेखक हैं Dalai Lama.
अनफिनिश्ड ए मेमोयर के लेखक हैं अभिनेत्री Priyanka Chopra. The living mountain और जंगलनामा के लेखक हैं अमिताव घोष। और ये सारी पुस्तकें 2021 में लॉन्च की गई हैं। अमिताव घोष ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले भारत के अभी तक के एकमात्र अंग्रेजी लेखक हैं। इन्हें 2018 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट, हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस स्थान पर भारत के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का शिलान्यास किया? तो भारत के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का शिलान्यास किया गया जेवर में। शिलान्यास यानी आधारशिला रखी गई। जब भी आ, कोई भी चीज़ का उद्घाटन किया जाता है, इसका मतलब वो चीज़ बनकर तैयार हो गया है और जिस चीज़ की भी बनने की तैयारी शुरू की जाती है उसे शिलान्यास या फिर आधारशिला कहते हैं। तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के जेवर जिला में भारत के सबसे बड़े अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का शिलान्यास किया। इस हवाई अड्डे का नाम है नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट। वैसे ऑफिशियल नाम है national Noida international greenfield airport, जिसे जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी कहा जा रहा है। जेवर के गौतम बुद्ध नगर में इसका निर्माण किया जा रहा है 1300 से अधिक हेक्टेयर में, ठीक है। और इस तरह से ये उत्तर प्रदेश का पांचवां अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन जाएगा। इसका निर्माण अगर कर लिया जाता है तो उत्तर प्रदेश सबसे अधिक इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाला राज्य बन जाएगा। नेक्स्ट, 23 से 24 नवंबर 2021 को हिंद महासागर में भारत इंडोनेशिया कॉर्पट अभ्यास के किस संस्करण का आयोजन किया गया? भारत इंडोनेशिया कॉर्पट यानी इंडिया इंडोनेशिया कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल, हाल ही में इसके सैंतीसवें संस्करण का आयोजन किया गया हिंद महासागर में। साल में दो बार इंडिया इंडोनेशिया कॉर्पट का आयोजन किया जाता है। इस बार का ये सैंतीसवां संस्करण था, ठीक है। इस अभ्यास की शुरुआत की गई थी 2002 में। अच्छा, इस अभ्यास में भारतीय नौसेना का एक जहाज भी हिस्सा लिया। कौन सा जहाज? आईएनएस खंजर। भारत और इंडोनेशिया के बीच में आयोजित होने वाला और भी अभ्यास हैं, जैसे कि समुद्र शक्ति, गरुड़ शक्ति। दुनिया का सबसे अधिक जनसंख्या वाला द्वीप जावा द्वीप है, जो कि इंडोनेशिया में है, और इंडोनेशिया दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप समूह वाला देश है। माउंट मेरापी ये इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। आए दिन अक्सर इसमें विस्फोट होते रहता है। इंडोनेशिया की राजधानी है जकार्ता। यहाँ के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। यहाँ की करेंसी का नाम है इंडोनेशियन रुपया। तो फ्रेंड्स, यह था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का सही उत्तर जान लीजिए। पहला क्वेश्चन था, David Card, Joshua D Angrist और गुइडो डब्ल्यू इम्बेंस ने किस क्षेत्र में 2021 का नोबेल प्राइज जीता है? इन तीनों ने अर्थशास्त्र के क्षेत्र में यानी इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल प्राइज जीता है 2021 का। दूसरा क्वेश्चन था, हाल ही में किस देश के प्रथम राष्ट्रपति अबोल हसन बनी सद्र का अठासी साल की उम्र में निधन हो गया? ये ईरान के प्रथम राष्ट्रपति थे। अब चलिए आज का पहला क्विज है। बुसान में आयोजित पंद्रहवें एशियन फिल्म अवार्ड्स में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसे मिला? दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय फिनटेक कंपनी भारत पे के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? दोनों का आंसर नीचे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।